Hello friends, welcome to my TET class. Friends, आज हम देखें सामाजिक विषय सामाजिक विषय पेडागोजी की ये हमारी तीसरी वीडियो होगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं प्रश्नों को। यहाँ पे जो हमने पहला प्रश्न लिया है वो है कि निम्न में से कौन सा विविधता को बढ़ावा देता है। आपको पता है कि भारत हमारा विविधता का देश है और इस विविधता में भी एकता यहाँ की सबसे बड़ी महानता है। तो कह रहा है कि यहाँ पे जो विविधता है उसको कौन सा पॉइंट यहाँ पे बढ़ावा देता है। आपके ऑप्शन है अपने गांव जाना, रेलगाड़ी से यात्रा करना, अपनी मातृभाषा में बोलना या फिर अपने त्योहारों को मनाना। देखिए विविधता है क्यों? क्योंकि यहाँ पे कई जाति के लोग रहते हैं, कई संप्रदाय के लोग रहते हैं और वो हर तरह के अपने त्योहारों को अपने तरीके से मनाते हैं। तो जैसे कोई मुस्लिम है तो वो ईद मनाएगा और ऐसी कंडीशन में हिंदू नहीं मनाएगा, और हिंदू जब दिवाली मनाता है तो मुस्लिम कोई त्यौहार नहीं मनाता। इसी तरह क्रिश्चियन है, सिख है, तो ये क्या होता है, यही पॉइंट है जो कहीं ना कहीं आपको विविधता दिखाता है। तो यहाँ से ऑप्शन चार आपका सही है कि अपने त्योहारों को मनाना विविधता को बढ़ावा देता है। हम दूसरे त्योहारों को नहीं मनाते, अपने त्योहारों को मनाते हैं। और जो तीन ऑप्शन है कि अपने गांव जाना, ये ज़रूर नहीं है कि अपने गांव जाने से विविधता दिखाई दे, ये गलत पॉइंट है। दूसरा है कि रेलगाड़ी से यात्रा करना, रेलगाड़ी में यात्रा करने की भी लिए कोई विविधता की ज़रूरत नहीं हुआ, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई एक ही ब्रेंच पर बैठकर जाते हैं, तो इसलिए कोई वैसी बात नहीं है। आगे है कि मातृभाषा में बोलना, देखिए जिस क्षेत्र में इंसान रहता है उस क्षेत्र में हर जात संप्रदाय के लोग रहते हैं, तो उसका भाषा से कोई लेना देना और न ही विविधता से उसका कोई लेना देना है। तो प्रश्न के हिसाब से ऑप्शन चार आपका यहाँ पे ठीक है कि विविधता को जो बढ़ावा देता है वो है अपने त्योहारों को मनाना। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न यहाँ पर है कि मानचित्र को समझने की सर्वव्यापी भाषा को समझा जा सकता है। क्या पूछा जा रहा है कि मानचित्र को समझने की जो सर्वव्यापी भाषा है, पॉइंट को ध्यान दीजिएगा, सर्वव्यापी भाषा को समझा जा सकता है वर्णमाला अक्षरों द्वारा। सर्वव्यापी भाषा वो भाषा है जो सब जगह एक ही तरह से होती है, कहीं अलग कहीं दूसरी भाषा ये ना हो के वरन क्या होती है वो सब जगह एक ही जैसी रहती है। जैसे कि सड़क के जो रूढ़ चिन्ह है, आपने देखा सड़क के किनारे चलते हैं तो जो टर्न का मोड़ होता है, दाएं तरफ मुड़ना है बाएं तरफ मुड़ना है, तो वो एक एरो देखा होगा आपने बना होता है। तो आप इंडिया में चाहे कहीं भी चले जाइए वो आपको वैसा ही मिलेगा। तो इसी तरह से मानचित्र के लिए पूछा जा रहा है कि सर्वव्यापी भाषा, यानी कि एक मानचित्र को पढ़ने के लिए जो एक लैंग्वेज होती है वो सर्वव्यापी है, वो कौन सी लैंग्वेज है आपको यहाँ पे देखना है। पहला है कि वर्णमाला अक्षरों द्वारा, दूसरा है विषय संबंधी मानचित्रों द्वारा, रूढ़ चिन्हों द्वारा, और चौथा है रेखा चित्रों के द्वारा। देखिए जो रूढ़ चिन्ह होते हैं जिन्हें नक्शे पर सांकेतिक के रूप में दिखाया जाता है, वो रूढ़ चिन्ह जो सर्व जगह एक समान रहते हैं, यानी कि सर्वव्यापी हैं ये रूढ़ चिन्ह जो एक मैप के लिए भाषा का काम करते हैं। तो ऑप्शन तीन आपका यहाँ पे सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न दिया है कि निम्नलिखित में कौन सी शिक्षक सहायक सामग्री महाद्वीपों के अनुपातिक क्षेत्र व आकार को दर्शाने के लिए सबसे उपयुक्त होती है? ऑप्शंस देखिए, आपका ग्लोब है, विश्व का राजनैतिक मानचित्र। क्या पूछा है कि महाद्वीपों की स्थिति को पूछा है, तो राजनैतिक मानचित्र क्यों काम में आएगा, इसलिए ये ऑप्शन आपका गलत हो गया। विश्व का भौतिक मानचित्र ये हो सकता है, फिर ठीक है आगे देख पृथ्वी का पोस्टर, ये नहीं होगा, पोस्टर से कोई। यहाँ पे दो ऑप्शन आपके निकलते हैं, एक तो ग्लोब है और तीसरा है विश्व का भौगोलिक मानचित्र। तो यहाँ से जो सही ऑप्शन होगा वो ग्लोब होगा, क्योंकि क्योंकि ग्लोब क्या है, पृथ्वी का छोटा प्रारूप होता है और ये महाद्वीपों की स्थिति, परिस्थिति, उसका क्षेत्र सब कुछ दर्शाता है एकदम सही तरीके से, इसलिए ऑप्शन एक आपका यहाँ पे सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है कि अन्वेषणात्मक प्रश्नों का लाभ है। अगर बच्चों से आप अन्वेषण करवाते हैं तो उसका क्या लाभ होगा? देखिए ऑप्शन, छात्रों में तार्किक सोच पैदा करने में, छात्रों में समस्या पैदा करने में, छात्रों के व्यक्ति को शांत करने में या उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे देखिए दिया है कि पहला छात्रों में तार्किक सोच को पैदा करने के ये पॉइंट है, हो सकता है। और जो दूसरा है छात्रों में समस्या पैदा, हम बच्चों में समस्या पैदा नहीं करते अन्वेषण के थ्रू। छात्रों की अभिव्यक्ति को शांत, अभिव्यक्ति को भी शांत नहीं किया जाता, इस कारण से यहाँ पे एक पॉइंट सही हो रहा, दो पॉइंट गलत हो रहे थे, इस कारण से चौथा ऑप्शन भी आपका गलत हो गया। अन्वेषणात्मक प्रश्नों से जो लाभ होता है वो होता है कि छात्रों में तार्किक सोच पैदा होती है, क्योंकि वो उस हिसाब से तर्क करते हुए उस अन्वेषण कार्य को पूरा करते हैं, इसलिए ऑप्शन एक आपका सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है यहाँ पर कि सामाजिक अध्ययन के मूल्यांकन के लिए वस्तुनिष्ठ प्रश्न पद्धति की आवश्यकता का मुख्य कारण कौन सा है? कारण क्या है? क्या है वस्तुनिष्ठ जो प्रश्न पद्धति है उसकी आवश्यकता का मुख्य कारण क्या है? आपके देखिए यहाँ पे ऑप्शन पहला है कि छात्रों को अंक देना सरल तथा अधिक विश्वसनीय होता है, सही बात है ये। दूसरा है कि छात्रों को संपूर्ण पाठ्यक्रम का अध्ययन नहीं करना पड़ता, बिल्कुल नहीं जी, ऐसा क्यों होगा? जब आप कहीं भी पढ़ाते हैं स्टूडेंट्स को क्लास वन में, टू में, थ्री में, फोर में, चाहे किसी भी क्लास में हो, तो आप तो उसका पूरा सिलेबस खत्म करते हैं ना, बीच में थोड़ी ना छोड़ देते हैं वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के कारण। अगला देखिए, छात्रों को मौलिक अभिव्यक्ति का अवसर प्राप्त होता है। मौलिक अभिव्यक्ति वहाँ नहीं होती, वहाँ पे एकदम फिक्स ज्ञान होता है जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न के रूप में आता है। जैसे आप एग्जाम देने जाते हैं तो आप अंदाज़ा नहीं मार सकते, आपको अगर एक लाइन लिखना होता तो आप उसमें अंदाज़ा डाल देते, लेकिन वहाँ पे आपको मेन प्रश्न सेलेक्ट करना है। मान लीजिए एक अंक में ही लिखना हो तो कैसी कंडीशन होगी, आपको फिक्स आंसर देना होगा। तो यहाँ पे मौलिकता नहीं झल, जो मौलिक अभिव्यक्ति है उसका अवसर नहीं मिलता। यहाँ पे आपका तीसरा पॉइंट भी गलत है। चौथा पॉइंट है छात्रों की लेखन शैली एवं भाषा शैली की पूर्ण जानकारी प्राप्त हो जाती है। ये पॉइंट भी गलत है, क्योंकि लेखन शैली भाषा शैली एक शब्दों के माध्यम से नहीं व्यक्त होगी जब तक वो पूरा निबंध के रूप में प्रश्नों का आंसर न दे। तो यहाँ देखिए जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न पद्धति होती है वो पहला ऑप्शन यहाँ पे सही है कि छात्रों को अंक देना सरल हो जाता है और ये प्रश्न पद्धति विश्वसनीय होती है। ऑप्शन एक आपका सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है यहाँ पे कि मौखिक इतिहास को लिखने के लिए निम्नलिखित में कौन सा स्रोत सामग्री नहीं है। कहा जा रहा है कि मौखिक रूप से अगर आपको इतिहास की जानकारी मिल रही है तो उसके लिए जो सामग्री है वो नहीं है, कौन सी सामग्री इसमें नहीं है। तो नहीं पॉइंट को छोड़कर ये देखिए कौन सा है, कौन सा मौखिक स्रोत का माध्यम है, यानी कि जो इतिहास आपको किताबों से जानकारी न मिलकर डायरेक्ट किसी व्यक्ति के मुख से सुनने को मिले। ठीक है, देखिए ऑप्शन, सैन्य विद्रोह के बारे में एक ब्रिटिश सैनिक का मौखिक वर्णन। अगर सैन्य विद्रोह के समय वो सैनिक रहा हो, उसके द्वारा आप हिस्ट्री देखें तो आपको ये मौखिक इतिहास है, ये इतिहास के अंतर्गत आएगा, मौखिक इतिहास के अंतर्गत। ठीक है, और यहाँ पे आपसे पूछा है नहीं, ठीक है, तो ये आपका प्रश्न के हिसाब से गलत होगा। अब दूसरा पॉइंट है कि उस व्यक्ति की स्मृतियाँ जो विभाजन के समय भारत में पाकिस्तान गया था, ये उस व्यक्ति के बारे में कहा है जो वर्तमान में ये सिचुएशन देखी थी, तो ये भी मौखिक इतिहास हो गया, ये भी हो गया आपका सही। फिर दिया है एक विद्वान जो वर्तमान शिक्षा व्यवस्था पर बात करता है, ये आपको हिस्ट्री कैसे बताएगा, ये तो वर्तमान शिक्षा है, शिक्षक है या शिक्षा है, तो ऐसी कंडीशन में ये पॉइंट आपका गलत हुआ। चौथा देखिए, उन व्यक्तियों के घटना वृत्तांत जिन्होंने भारत छोड़ो आंदोलन में हिस्सा लिया था, ये भारत छोड़ो आंदोलन की स्थिति का इतिहास का एक मौखिक उदाहरण देगा वो व्यक्ति जो उस घटना में शामिल रहा हो, ये भी सही है। तो देखिए जो मौखिक इतिहास है आपका पहला, दूसरा और चौथा, ये मौखिक इतिहास हुए, लेकिन प्रश्न कह रहा है कि नहीं है, तो नहीं आपका ऑप्शन तीन देखिए ये कह रहा है जो वर्तमान अध्यापक के बारे में बता रहा है, शिक्षा के बारे में बता रहा है, तो ये नहीं शब्द किसे दिखा रहा है, वो इसे ही दिखा रहा है। तो प्रश्न के हिसाब से आपका ऑप्शन तीन यहाँ पर सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है कि निम्न में से क्या सामाजिक विज्ञान शिक्षण की समस्या नहीं है। फिर आया नहीं है, तो नहीं हो को यहाँ पे सर्किल बना दीजिए और इसे एक पल के लिए छोड़ दीजिए। प्रश्न फिर से देखिए, निम्न में से क्या सामाजिक विज्ञान शिक्षण की समस्या है। देखिए छात्रों में उचित दृष्टिकोण का अभाव, ये एक समस्या है, इसलिए ये पॉइंट सही हुआ। हम नहीं को छोड़ देते हैं तो ये पॉइंट सही हुआ। दूसरा है सामुदायिक साधनों का उपयोग शिक्षण कार्यों में न होना, ये भी एक समस्या है। फिर यह संसाधनों की पर्याप्तता, अगर पर्याप्त मात्रा में संसाधन है तो ये समस्या के रूप में नहीं है, तो यहाँ पे आप इसे आगे टिक कर दीजिए। अब देखिए यह है व्यक्तिगत अनुभव की कमी, ये भी एक समस्या है। तो पूछा गया है कि समस्या नहीं है, तो जो नहीं ये आपका शब्द है ये तीसरे पॉइंट को इंगित कर रहा है कि ये समस्या के रूप में नहीं है, संसाधनों की पर्याप्तता। ऑप्शन तीन आपका यहाँ पे सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है कि अन्वेषण के दौरान एक शिक्षक का कार्य होना चाहिए। अगर बच्चों को अन्वेषण कार्य दिया गया है तो शिक्षक का कार्य क्या होना चाहिए। ऑप्शन देखिए, एक पथ प्रदर्शक के रूप में, केवल एक सहयोगी के रूप में, प्रत्येक क्षण छात्रों की समस्याओं को बढ़ाने के रूप में, या फिर छात्रों को अधिक से अधिक बता अधिक बताने के लिए।
तो देखिए अन्वेषण कार्य है तो बच्चों को दिया गया होता है, तो ऐसे कार्य में पथ प्रदर्शन की जरूरत हो कि बच्चे हर चीज़ नहीं जानते, तो एक अध्यापक का कार्य वहाँ पे पथ प्रदर्शक का होना चाहिए, उन्हें बताना चाहिए। तो ऑप्शन एक आपका यहाँ पे सही है। दूसरा है कि केवल एक सहयोगी के रूप में ये नहीं होगा, प्रत्येक क्षण छात्रों की समस्याओं को बड़ा अन्वेषण कार्य में आप उनकी समस्याओं को दूर करेंगे, न कि बढ़ाएंगे। तीसरा गलत हो गया। चौथा है कि छात्रों को अधिक से अधिक बताने में आप बताएंगे नहीं, सिर्फ उनका मार्गदर्शन करें, एक संकेत देंगे जिसके थ्रू वो अपने कार्य को पूरा करेंगे। तो ऑप्शन चार भी आपका गलत है। प्रश्न के हिसाब से आपका ऑप्शन एक सही है। अगला प्रश्न देखिए, भारत में सामाजिक अध्ययन का एक अलग विषय के रूप में अध्ययन कराने की सर्वप्रथा प्रथम सिफारिश किसने की थी? यानी कि सामाजिक विषय को एक सब्जेक्ट के रूप में पढ़ाया जाए, ये किसने कहा था? तो ये आपका कहा था मुदालियर आयोग ने। प्रश्न के हिसाब से ऑप्शन एक आपका सही है। अगला प्रश्न देखिए, और ये हमारा आखिरी प्रश्न है। दिया है कि यदि आप कक्षा छः के छात्रों को गीता, जो हमारी पवित्र पुस्तक मानी जाती है गीता, पढ़ाना चाहते हैं तो आप निम्न से किस गतिविधि का चुनाव करेंगे? आपके ऑप्शन देखिए, दिया है कि छात्रों को गीता के ऊपर एक लंबा भाषण देंगे, या फिर दूसरा है कि छात्रों को कहानी के माध्यम से गीता का पाठ पाठ पढ़ाएंगे, छात्रों को गीता पर एक निबंध लिखने के लिए कहेंगे, और चौथा है कि छात्रों को गीता की जानकारी अनुसंधान करने के लिए प्रेरित करेंगे। सामाजिक अध्ययन के अंतर्गत आप गीता बताना चाहते हो तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा कि छात्रों, ऑप्शन दो आपका देखिए, छात्रों को कहानी के माध्यम से गीता का पाठ पढ़ाएंगे, ऑप्शन दो आपका यहाँ पे सही होगा। बाकी तीन पॉइंट गलत हो रहे हैं, ना तो आप भाषण देंगे, न तो गीता पर निबंध लिखने के लिए, क्योंकि आप बच्चों को पढ़ा रहे हैं ना तो बच्चे तो जानते नहीं कि उस पर गीता निबंध लिखेंगे, इसलिए आपका तीसरा भी गलत। चौथा है कि गीता की जानकारी अनुसंधान, कौन सा आप अनुसंधान करेंगे जो गीता की जानकारी दे सकेंगे, इसलिए चौथा ऑप्शन भी आपका गलत है। तो फ्रेंड्स आज के लिए केवल इतना ही, अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।